नमस्कार। India और श्रीलंका के बीच का मुकाबला और इस मुकाबले में फिर हीरो बन गए रोहित मैन। जी हां, रोहित शर्मा ने फिर से शतक जड़ा है और इस शतक के साथ वो दुनिया में रिकॉर्ड कायम करने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। किसी भी World Cup में सबसे ज्यादा शतक अब रोहित शर्मा के नाम हो गया है। इसी के साथ उन्होंने कुमार संगकारा के रिकॉर्ड की बराबरी तो की ही है, एक किसी एक World Cup में पांच शतकों की, तो सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है। अब तक World Cup में सबसे ज्यादा शतक सचिन तेंदुलकर के नाम थे जो छह थे, लेकिन अब ये रिकॉर्ड, इस रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है रोहित शर्मा ने। और जिस तरह से रोहित शर्मा ने एक ओपनिंग पार्टनरशिप भी खेली, उसकी वजह से भारत मजबूत स्थिति में पहुंच गया। आपको बड़ी बात बता दी कि रोहित शर्मा ने एक बार फिर से सैकड़ा जड़ा और यह सैकड़ा चौके छक्कों से भरा हुआ था। दो छक्के लगाए रोहित शर्मा ने, चार चौदह चौके लगाए हैं। मेरे सहयोगी अभिषेक आपको ज्यादा जानकारी देंगे।
जी बिल्कुल, अ, मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि अभी तक इस विश्व कप 2019 में रोहित शर्मा पांच शतक लगा चुके हैं। तीन शतक तो उन्होंने लगातार लगाए हैं अभी अपनी पारी में।
हम्म और ये रिकॉर्ड भी उन्होंने बनाया था।
ये रिकॉर्ड तो अभी नौवां मैच है, लीग मैच की ही अभी चल रहे हैं।
हम्म
इस लीग मैच में ही रोहित शर्मा ने नौवें मैच में पांच शतक लगा चुके हैं, एक अर्धशतक भी लगा चुके हैं। रनों के मामले में सबसे ऊपर हैं। तो विश्व विश्व कप 2019 रोहित शर्मा के लिए काफ़ी शानदार रहा है। लेकिन अगर शतकों की बात करें तो सबसे पहले नंबर पर किसी एक विश्व कप में सबसे ज़्यादा शतक लगाने के मामले में रोहित शर्मा पाँच, उसके बाद में कुमार संगकारा जो चार शतक लगा के हैं, उसके बाद में तीन शतक के साथ मार्क वा जिन्होंने उन्नीस सौ छियानवे के विश्व कप में लगाए थे, उससे बाद में 2003 में गांगुली ने लगाए थे, तीन शतक लगाए थे, उस मैथ्यू हेडन ने तीन शतक लगाए थे।
हम्म हम्म और 2007 में हेडन लगाए थे।
और ओवरऑल अगर विश्व कप की बात करें तो छह शतक सचिन तेंदुलकर उसमें सबसे ऊपर थे अभी तक। आ, तो अब रोहित शर्मा के भी छह शतक हो चुके हैं।
चलिए, आपके इस जवाब के बाद मैं भी थोड़ा संशोधन कर लूं। किसी एक World Cup में संगकारा के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया है रोहित शर्मा ने और अब उनके नाम पांच शतक हो गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल उपलब्धि है।
ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है रोहित शर्मा के लिए, उनके करियर के लिए और भारत के लिए भी, क्योंकि इस World Cup में जिस मैच में रोहित शर्मा चले हैं वो मैच भारत जीत गया है। बड़ी बात आपको यह भी बता दें कि वैसे भी रोहित शर्मा जिस मैच में चल जाते हैं वो मैच भारत के नाम होता है और अभी भी ऐसा ही कुछ देखने को मिला। तो अब ये बहुत बड़ी बात है भारत के लिए कि सेमीफाइनल में जिस टीम से भारत भिड़ेगा उस टीम के लिए रोहित शर्मा सबसे बड़ी चुनौती होंगे और उस टीम को रोहित शर्मा के खिलाफ प्लानिंग करनी होगी।
बिल्कुल बिल्कुल, रोहित शर्मा जिस फॉर्म में खेल रहे हैं उस फॉर्म को देखते हुए कोई भी टीम, विश्व की कोई भी टीम, क्योंकि भारत न्यूजीलैंड से भिड़ेगा या इंग्लैंड से भिड़ेगा, दोनों में से कोई भी टीम आ, मतलब उस रोहित शर्मा को रोकने में बड़ी उसको प्लानिंग करनी पड़ेगी। हम अपने दर्शकों को बता दें कि रोहित शर्मा ने 103 रन बनाकर आउट हो गए हैं। रोहित शर्मा चौरानवे गेंदों पर उन्होंने 14 चौके और दो छक्कों की मदद से 103 रन बनाए हैं। आ, लेकिन देखिए अगर टीम India दूसरे नंबर पर रहती है तो वो इंग्लैंड से भिड़ेगी। इंग्लैंड से भिड़ेगी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि रोहित शर्मा इंग्लैंड में काफी अच्छा कर चुके हैं और अभी तक लगातार अच्छा कर रहे हैं।
और रोहित शर्मा ने आज एक और रिकॉर्ड बनाया, इस World Cup में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले भी बैट्समैन बन गए वो।
बिल्कुल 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 सबसे ज़्यादा रन है, 600 से ऊपर रन रोहित शर्मा के नाम है। जो देखिए 600 से ऊपर रन बहुत कम लोग विश्व कप में बनाते हैं। सचिन तेंदुलकर ने दो बार बनाए हैं शायद विश्व कप में 600 से ऊपर रन। दो, दो बार वो मैन ऑफ द टूर्नामेंट भी रहे हैं, मतलब गोल्डन बैट उनको मिला है। रोहित शर्मा को हो सकता है कि अगर लगातार अच्छा खेलते रहे तो गोल्डन बैट मिले रोहित शर्मा को। तो रोहित शर्मा की जिस तरह से फॉर्म चली है, विश्व कप से पहले भी उनकी एक वीडियो सामने आई थी, मुझे अभी भी याद है, तब वो अपने साथी खिलाड़ियों के साथ बस में थे और कह रहे थे कि ये विश्व कप हम सबके लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है। तो पहले से ही ये लग रहा था कि रोहित शर्मा 2019 के विश्व कप के लिए पहले से ही तैयार हैं, मानसिक रूप से भी तैयार हैं, अपने खेल में काफ़ी सुधार रोहित शर्मा ने पिछले कुछ सालों में किया है। उसी का ये नतीजा है कि रोहित शर्मा ने इतने बड़े टूर्नामेंट में, जबकि शिखर धवन उनके साथ ही बाहर हैं, अगर रोहित शर्मा फॉर्म में ना होते तो भारतीय टीम के लिए मुसीबतें खड़ी हो सकती थी।
हाँ, और बड़ी बात यह कि सिर्फ बयानवे गेंदों में ही आज सैकड़ा जड़ लिया था रोहित शर्मा ने।
हाँ।
तो इस तरह से रोहित शर्मा जिस अंदाज में खेल रहे हैं, जिस फॉर्म में और जिस तूफानी अंदाज में खेल रहे हैं, उसने एक नया कीर्तिमान तो बनाए, 642 रन World Cup में बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं रोहित शर्मा। सबसे ज्यादा रन रोहित शर्मा के नाम। आ, उनके ठीक नीचे शाकिब अल हसन हैं जो कि बांग्लादेश के प्लेयर हैं, लेकिन हमारी नजर रोहित शर्मा पर है। सेमीफाइनल और फाइनल दोनों में हम देखना चाहते हैं उनका बल्ला चला तो समझिए India World Cup जरूर जीतेगा। cricket World Cup से जुड़ी कोई भी खबर अगर आपको देखनी है तो आप यहां आइए। नमस्कार।